आज हम लोग आपकी कक्षा ग्यारह में कविवर बिहारी जी द्वारा रचित भक्ति एवं श्रृंगार के दूसरे पद्यांश का संदर्भ, प्रसंग, व्याख्या, काव्य सौंदर्य और इस पद्यांश पर आधारित आपकी परीक्षा में पूछे जाने वाले संभावित प्रश्नों को भी हल करना सीखेंगे। लेकिन सबसे पहले हम लोग हमेशा की तरह इस पद्यांश में जितने भी शब्द आए हुए हैं, जितने भी शब्द आए हुए हैं, पहले हम लोग इन सभी शब्दों का सरल अर्थ जानेंगे, फिर उसके बाद हम लोग इस पद्यांश की व्याख्या को सीखेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग इस पद्यांश में आए हुए सभी शब्दों का सरल अर्थ देख लेते हैं। अजौ, अजौ माने आज तक या आज भी, आज तक या आज भी, दोनों होता है जैसा आप वाक्य बनाना चाहें। तरयौना, देखिए तरयौना के भी दो अर्थ हैं। तरयौना का पहला अर्थ है कान का आभूषण तरयौना, कान का आभूषण तरयौना। देखिए आभूषण का मतलब होता है गहना, तो कान का गहना मतलब झुमका या बाली कुछ भी हो सकता है, आपको लिखना नहीं है, बस समझने के लिए, ठीक है। तो तरयौना का पहला अर्थ हो गया कान का आभूषण तरयौना। और तरयौना का दूसरा अर्थ है निम्न स्थान में रहना, निम्न स्थान में रहना। इसको हम लोग थोड़ा सा बदल के भी बोलेंगे, मोक्ष की प्राप्ति न होना। देखिए तरयौना जो तरेना यानी मोक्ष की प्राप्ति न होना, ठीक है। और ध्यान रहे दोनों शब्दों का प्रयोग करके हमको व्याख्या करनी है, क्योंकि इस दोहे की दो व्याख्या होगी, हमको दो बार करनी पड़ेगी, इसलिए इस दोहे को बहुत ही ध्यान से आप सुनिएगा। ही रह्यो, दोनों शब्द सरल है, आपको व्याख्या में पता चल जाएगा। श्रुति, देखिए श्रुति के भी दो अर्थ हैं। श्रुति का पहला अर्थ है कान, श्रुति का पहला अर्थ है कान, और श्रुति का दूसरा अर्थ है वेद, जो वेद शास्त्र होते हैं तो वेद, ठीक है। सेवत, सेवत के भी दो अर्थ हैं। यदि हम कान के संदर्भ में सेवत की बात करें तो मतलब हो जाएगा सेवन करना, यानी कान के साथ में रहना, सेवन करना, ठीक है। और यदि हम वेद के संदर्भ में इसकी बात करें तो इसका अर्थ हो जाएगा श्रवण करना, यानी सुनना, श्रवण करना, ठीक है। एक रंग, एक रंग माने निरंतर या लगातार, एक रंग माने निरंतर या लगातार, दोनों होता है, चाहे जो आप प्रयोग कर लीजिए। नाक बास, देखिए इसके भी दो अर्थ हैं। नाक बास का पहला अर्थ है नाक का उच्च स्थान, नाक बास माने नाक का उच्च स्थान, और इसका दूसरा अर्थ है स्वर्ग का उच्च स्थान, यानी स्वर्ग को प्राप्त करना। देखिए नाक का दूसरा अर्थ होता है स्वर्ग, तो स्वर्ग का उच्च स्थान या स्वर्ग को भी आप कह सकते हैं, ठीक है।
बेसरी, बेसरी के भी दो अर्थ हैं। बेसरी का पहला अर्थ है नाक का आभूषण बेसरी, नाक का आभूषण बेसर, ठीक है। और इसका दूसरा अर्थ है बेशरम, यानी नीच व्यक्ति, बेशरम व्यक्ति, बेसर, ठीक है। लहयो, लहयो का मतलब होता है प्राप्त करना, लहयो माने प्राप्त करना। बसी, देखिए बसी माने बसना यानी निवास करना, बसना निवास करना। मुक्तनु, देखिए मुक्तनु के भी दो अर्थ हैं। मुक्तनु का पहला अर्थ है मोती, मुक्तनु का पहला अर्थ है मोती, और मुक्तनु का दूसरा अर्थ है मुक्त आत्माएं। देखिए मुक्त आत्माएं का मतलब है जिसने सांसारिक विषय वासनाओं से मुक्ति पाली, यानी जो महान लोग हैं, जो साधु संत लोग हैं, तो हम लोग मुक्त आत्मा कह के भी व्याख्या कर लेंगे, ठीक है। के संग सरल है। देखिए के संग का मतलब यहाँ पर है सत्संगति करके, यानी उनके साथ रह करके, सत्संगति करके उनके साथ रहकर, ठीक है। तो सभी शब्दों का सरल अर्थ हो गया। अब हम लोगों को इस पद्यांश की व्याख्या सीखनी है, लेकिन इसकी व्याख्या को सीखने से पहले हम लोग थोड़ा सा इसका संदर्भ और प्रसंग लिख लेते हैं, फिर उसके बाद इसकी व्याख्या को सीखेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग इसका संदर्भ लिख लेते हैं। तो आप संदर्भ हेडिंग डालेंगे, डैश डालेंगे और डैश डाल करके लिखेंगे प्रस्तुत दोहा, या कह सकते हैं प्रस्तुत पद्यांश, जो आपको अच्छा लगे। प्रस्तुत दोहा हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी, यदि आप आर्ट के विद्यार्थी हैं तो लिखेंगे हिंदी, और साइंस के विद्यार्थी हैं तो लिखेंगे सामान्य हिंदी, ठीक है। सामान्य हिंदी के काव्य खंड में संकलित भक्ति एवं श्रृंगार शीर्षक से उद्धृत है। इसके रचयिता कविवर बिहारी जी हैं। पूर्ण विराम लगा देंगे और आपका संदर्भ पूरा हो जाएगा। चलिए अब प्रसंग की बात करते हैं। तो आप प्रसंग हेडिंग डालेंगे, डैश डालेंगे और डैश डाल करके लिखेंगे प्रस्तुत पद्यांश में कवि ने नाक और कान के आभूषण के द्वारा सत्संगति की महिमा का वर्णन किया है। पूर्ण विराम लगा देंगे और आपका प्रसंग भी पूरा हो जाएगा। चलिए अब हम लोग इस पद्यांश की व्याख्या को सीखते हैं। तो देखिए मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि इस पद्यांश की, इस दोहे की दो अलग-अलग व्याख्या होगी। पहली व्याख्या आभूषण के संदर्भ में होगी, जबकि दूसरी व्याख्या सत्संगति के संदर्भ में होगी, और दोनों ही व्याख्याओं को हमको अलग-अलग सीखना पड़ेगा और लिखना पड़ेगा। तो देखिए एक बार मैं दोनों ही व्याख्या को साधारण तरीके से आपको बता देता हूँ, आप सुन लीजिए। उसके बाद दोबारा जब हम लोग एक-एक शब्दों का प्रयोग करके इसकी व्याख्या को समझेंगे तो बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएगी, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगी। तो चलिए हम लोग पहली व्याख्या आभूषण के संदर्भ में सीखते हैं।
तो देखिए, कवि सत्संगति का अच्छे साथ के महत्व का वर्णन करते हुए कहते हैं कि कान का आभूषण जो तरौना होता है वो हमेशा कान के साथ लगा रहता है, कान का सेवन करता रहता है, लेकिन आज तक वह नीचे ही रहता है। जबकि जो नाक का आभूषण बेसर होता है, जिसको कि निम्न माना जाता है, वह मोतियों का साथ पाकर, मोतियों की सत्संगत करके नाक के ऊंचे स्थान को प्राप्त कर लेता है। तो कहने का मतलब है कि सत्संगति का बहुत असर होता है। जो कान का आभूषण तरौना होता है उसको उच्च माना जाता है, लेकिन वह वास्तव में हमेशा नीचे स्थान पर रहता है, क्योंकि उसको अच्छा साथ नहीं मिलता है, अच्छी सत्संगत नहीं मिलती है। वही बेसर जिसको निम्न माना जाता है वो मोतियों का साथ पा करके, मोतियों की संगति पा करके नाक के ऊंचे स्थान को प्राप्त कर लेता है। ठीक है, ये पहली व्याख्या रही। चलिए अब दूसरी व्याख्या सत्संगत के संदर्भ में भी सुन लीजिए। देखिए, सत्संगत के महत्व का वर्णन करते हुए बिहारी जी फिर कहते हैं कि हमेशा वेदों को सुनने वाला विद्वान व्यक्ति आज तक निम्न स्थान पर ही रहता है, उसको मोक्ष की प्राप्ति नहीं होती है। जबकि जो नीच व्यक्ति होता है, जो मूर्ख व्यक्ति होता है, वो महान आत्माओं का, मुक्तन यहाँ पर मतलब हो जाएगा महान आत्माओं का साथ पा करके, उनकी सत्संगति पा करके स्वर्ग के ऊंचे स्थान को प्राप्त कर लेता है। तो ये सत्संगत का महत्व है। ठीक है, यही चीज़ें हमको सीखनी है, लेकिन चलिए एक एक शब्दों के प्रयोग से फिर सीखते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आप व्याख्या हेडिंग डालेंगे, डैश डालेंगे और डैश डाल करके पहले आप लिख लेंगे आभूषण के संदर्भ में और हेडिंग डालेंगे व्याख्या और डैश डाल करके लिखेंगे प्रस्तुत पद्यांश में कवि बिहारी जी कहते हैं कि। अब आ जाइए पद्यांश पर। कवि बिहारी जी कहते हैं कि कान का आभूषण तरौना निरंतर या लगातार भी आप कह सकते हैं, निरंतर कानों का श्रुति, कानों का सेवन करता रहता है या कानों के साथ लगा रहता है, आप ऐसे भी बोल सकते हैं, कानों का सेवन करता रहता है, किंतु आज तक, आज तक निम्न स्थान में ही, दूसरा अर्थ लेंगे, निम्न स्थान में ही रहता है। जबकि अपने से जोड़ लीजिए, जबकि नाक का आभूषण बेसरी मोतियों के साथ निवास करके, या आप कह सकते हैं मोतियों के साथ सत्संगति करके नाक के उच्च स्थान को प्राप्त कर लिया है। ठीक है, पूर्ण विराम लगा देंगे और पहली व्याख्या पूरी हो जाएगी। चलिए एक बार फिर से सुन लीजिए, थोड़ा वीडियो जरूर बड़ी होगी लेकिन बात आपको समझ में आ जाएगी। देखिए, आप व्याख्या हेडिंग डालेंगे, डैश डालेंगे और डैश डाल करके पहले थोड़ा सा आपको अपनी तरफ से जोड़ के लिखना है। क्या लिखना है एक बार फिर से सुन लीजिए।
प्रस्तुत पद्यांश में कवि बिहारी जी कहते हैं कि, अब आ जाइए लाइन पर, कवि बिहारी जी कहते हैं कि कान का आभूषण तरयौना निरंतर कानों का सेवन करता रहता है, किंतु आज तक निम्न स्थान में ही रहता है। जबकि, मैंने कहा अपने से जोड़ लीजिए, जबकि नाक का आभूषण बेसरी मोतियों के साथ रहकर अर्थात मोतियों की सत्संगति करके नाक के उच्च स्थान को प्राप्त कर लेता है। पूर्ण विराम लगा देंगे और पहली व्याख्या पूरी हो जाएगी। इसका मतलब है प्राप्त कर लेता है, ठीक है। चलिए अब दूसरी व्याख्या देखते हैं। फिर आप व्याख्या हेडिंग डालेंगे, डाल लेंगे, व्याख्या हेडिंग डालेंगे सत्संगत के संदर्भ में व्याख्या, डैश डालेंगे और फिर लिखेंगे प्रस्तुत पद्यांश में कवि बिहारी जी कहते हैं कि, ठीक है। फिर आ जाइए लाइन पर, कवि बिहारी जी कहते हैं कि निरंतर, यहाँ से शुरू करेंगे, निरंतर वेदों का, दूसरा अर्थ लेंगे वेदों का, निरंतर वेदों का श्रवण करते रहने पर भी, सेवत श्रवण करते रहने पर भी विद्वान व्यक्ति, इतना अपने से जोड़िए, विद्वान व्यक्ति आज तक निम्न स्थान में ही, दूसरा अर्थ है निम्न स्थान में ही रहता है, अर्थात उसको मोक्ष की प्राप्ति नहीं हुई, अर्थात उसको मोक्ष की प्राप्ति नहीं हुई। जबकि, जोड़ लीजिए इतना, जबकि मूर्ख व्यक्ति या नीच व्यक्ति भी कह सकते हैं, जबकि मूर्ख व्यक्ति मुक्त आत्माओं के साथ निवास करके, इसका दूसरा अर्थ लेंगे मुक्त आत्माओं, ठीक है, जबकि मूर्ख व्यक्ति मुक्त आत्माओं के साथ निवास करके अर्थात मुक्त आत्माओं की सत्संगति करके स्वर्ग के उच्च स्थान को, नाक माने दूसरा अर्थ स्वर्ग, स्वर्ग के उच्च स्थान को प्राप्त कर लिया है। पूर्ण विराम लगा देंगे और दूसरी व्याख्या भी पूरी हो जाएगी। चलिए एक बार फिर से दूसरी व्याख्या को सुनिए। व्याख्या हेडिंग डालेंगे, डैश डालेंगे और डैश डाल करके लिखेंगे प्रस्तुत पद्यांश में कवि बिहारी जी कहते हैं कि, अब आ जाइए लाइन पर, कहते हैं कि निरंतर वेदों का श्रवण करने वाला विद्वान व्यक्ति आज तक निम्न स्थान में ही रहता है, अर्थात उसको मोक्ष की प्राप्ति नहीं हुई, जबकि जबकि मूर्ख व्यक्ति मुक्त आत्माओं के साथ निवास करके अर्थात सत्संगति करके स्वर्ग के उच्च स्थान को प्राप्त कर लिया है। पूर्ण विराम लगा देंगे और दूसरी व्याख्या भी पूरी हो जाएगी। लेकिन अब व्याख्या को लिखेंगे कैसे, चलिए देख लेते हैं।
तो देखिए, सबसे पहले आप प्रथम व्याख्या आभूषण के संदर्भ में हेडिंग डालेंगे और जैसे मैंने बताया है वैसे लिख देंगे। देखिए, प्रस्तुत पद्यांश में कवि बिहारी जी कहते हैं कि कान का आभूषण तरौना निरंतर कानों का सेवन करने पर आज भी निम्न स्थान पर ही रहता है, जबकि नाक का आभूषण बेसरी मोतियों के साथ निवास करके या सत्संगत करके नाक के उच्च स्थान को प्राप्त कर लिया है। पहली व्याख्या पूरी हो जाएगी। उसके बाद आप फिर दूसरी व्याख्या सत्संग के संदर्भ में हेडिंग डालेंगे और डैश डाल करके लिखेंगे, प्रस्तुत पद्यांश में कवि बिहारी जी कहते हैं कि निरंतर वेदों का श्रवण करने वाला यानी सुनने वाला विद्वान व्यक्ति आज भी निम्न स्थान पर ही रहता है, अर्थात उसे मोक्ष की प्राप्ति नहीं हुई, जबकि मूर्ख व्यक्ति मुक्त आत्माओं का सत्संग करके यानी उनके साथ निवास करके उच्च स्थान स्वर्ग को प्राप्त कर लिया है। और दूसरी व्याख्या भी पूरी हो जाएगी। चलिए अब हम लोग थोड़ा इसका इसका काव्य सौंदर्य भी देख लेते हैं। तो देखिए, रस इसमें शांत है, छंद दोहा है। अलंकार की बात करें तो इसमें श्लेष और अन्योक्ति दो अलंकार है। देखिए, एक एक शब्द के दो दो अर्थ हैं तो श्लेष अलंकार है। आभूषण के माध्यम से सत्संगत को बताया गया है, अन्योक्ति अलंकार है। भाषा इसकी ब्रज है, शैली इसकी मुक्तक है, गुण इसमें प्रसाद है और शब्द शक्ति इसमें लक्षणा और व्यंजना दोनों है। चलिए अब हम लोग इस पर आधारित कुछ प्रश्नों को भी देख लेते हैं। तो देखिए, पहला प्रश्न आपसे पूछ रहा है, कवि के अनुसार मूर्ख व्यक्ति ने स्वर्ग को किस प्रकार प्राप्त कर लिया है? तो बहुत ही सरल है, आप प्रश्न के अनुसार लिखेंगे, कवि के अनुसार मूर्ख व्यक्ति ने सत मुक्त आत्माओं के साथ सत्संगत करके स्वर्ग को प्राप्त कर लिया है। ठीक है, और पहला उत्तर पूरा हो जाएगा। चलिए दूसरा देखिए, सत्संगति का वर्णन करते हुए कवि ने क्या कहा है? बहुत ही सरल है, आप लिखेंगे, सत्संगत का वर्णन करते हुए कवि ने कहा है कि वेदों का कितना भी श्रवण कर लें, किंतु जब तक महान आत्मा मुक्त आत्माओं की सत्संगति नहीं मिलेगी तब तक मुक्ति नहीं मिलेगी, स्वर्ग की प्राप्ति नहीं होगी। तीसरा, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तो रेखांकित अंश की व्याख्या जहाँ भी होगी आप कर लीजिएगा, मैंने पूरी व्याख्या बताई है। चौथा है, प्रस्तुत दोहे में कौन सा अलंकार है? मैंने बताया है श्लेष और अन्योक्ति अलंकार है। ठीक है, पद्यांश में आए शब्द बेसर के कौन कौन से दो अर्थ हैं? तो देखिए, बेसर का एक अर्थ तो जो है वो नीच या मूर्ख व्यक्ति है, और दूसरा जो है कान, नाक का, नाक का गहना है। तो इसके ये दो अर्थ हैं। तो आप वाक्य बना के अच्छे से लिख दीजिएगा। तो मेरे ख्याल से आपको बात कुछ न कुछ ज़रूर समझ में आई होगी।